बहुत ही आसान और बहुत ही यम्मी chocolate mousse बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल में डार्क चॉकलेट और बटर डालकर एक मिनट के लिए माइक्रोवेव कर देंगे। फिर उसे हल्के हाथों से मिक्स कर देंगे। फिर एक बाउल में थोड़ी व्हिपिंग क्रीम लेके उसको व्हिप कर देंगे। यहाँ बाउल ठंडा होना चाहिए।
अगर क्रीम परफेक्टली व्हिप हुई है या नहीं वो जानना है तो एक बार बाउल को उल्टा करके देख लेंगे। अगर क्रीम नहीं गिरती है तो मीन्स वो परफेक्टली व्हिप्ड है। फिर वही क्रीम में मेल्ट की हुई चॉकलेट डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ चाहो तो इलेक्ट्रिक बीटर का यूज़ भी कर सकते हैं। बराबर मिक्स होने के बाद एक बाउल में हल्के हाथों से डाल देंगे। यहाँ आप चाहो तो पाइपिंग बैग में भी भर सकते हो। फिर उसके ऊपर थोड़ा कोको पाउडर और थोड़ी चोको चिप्स से गार्निश कर देंगे। उसी तरह दूसरे बाउल को भी हम रेडी कर देंगे।
रेडी किए हुए दोनों मूस बाउल को फ्रीज में एक दो घंटे के लिए सेट करने रख देंगे। बहुत ही यमी और बहुत ही इजी chocolate mousse रेडी है। Thank you for watching. Please like, share, subscribe and comment.